बच्चपन और कहानियों का इकलगी नाता है ये कहानिया ही तो है जो जिन्दगी की छोटे से छोटी सीख बरेही सहच और सरर तरीके से दे जाती है और इसी सीख पर निर्वर करता है बच्चों का वैक्तित्व ये इन कहानियों का जादूई है जो बच्चों को जीवन पर बूलने नहीं देगा कि जिन्दगी में नैतिक मूल्य का होना कितना जुरूरी है दोस्तों आज हम एक नहीं कहानी सुनते हैं शेर और तोता की कहानी एक जंगल में एक शेर और एक तोता रहते थे शेर को अपनी ताकत पर बहुत कमन था जबकि तोता अपनी भुद्धिमानी के लिए जाना जाता था एक तिन शेर ने तोते को चुनौती दी कि वै उसके पास से बिना डरे गुजर कर दिखाए तोते ने शान्ती पूर्वक शेर की चारो और उरान बरी और एक पेर की उची शाका पर बैठ गया शेर ने घुसे में आकर तोते से पूचा तुम मुझसे डरते क्यूं नहीं हो तोते ने उत्तर दिया मैं जानता हूँ कि आप मुझसे ज्यादा ताकतवर हैं लेकिन मेरी समझदारी मुझे आपकी ताकत से बचाई रखती है शेर ने ये सुनकर अपनी गलती समझी और तोते से मित्रता करी दोनों ने मिलकर चंगन में शानती और समझदारी का संदेश फैलाया सिक्षा केवल ताकत से ही नहीं बलकि बुद्धिमानी से भी बड़ी समस्याओं का समदान हो सकता है दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छा लगे प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब करें थैंक यू फॉर वाच्चिंग